फ्रेंड्स, आप सभी का welcome है मेरे यूट्यूब चैनल sabkesab पर। आज के इस illustrator के क्लास नंबर थ्री में हम लोग सीखने वाले हैं ये पांच टूल्स, जिसमें shaper tool होगा, pencil tool, smooth tool, path eraser tool और ज्वाइन टूल। पिछले क्लास को अगर आप लोगों ने अभी तक नहीं देखा है तो आप क्लास वन और क्लास टू को अच्छे से देख लें। लंबी वीडियोस होगी एक एक घंटे की, आप उसको अच्छे से देख लें तो ये वीडियो क्लास नंबर थ्री की वीडियो आपको बहुत अच्छे से समझ में आएगी। और मैं कोशिश करूंगा कि illustrator की पूरी सीक्वेंस वाइज tutorial बनाकर मैं sabkesab चैनल पर अपलोड करूं। आज क्लास नंबर थ्री लेकर आया हूं, नेक्स्ट क्लास नंबर फोर लेकर आऊंगा, तो आप वन बाय वन ट्यूटोरियल्स को देखते जाएंगे और उसकी प्रैक्टिकल करेंगे। अगर आप प्रैक्टिकल अच्छे से करते जाएंगे तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, और जहां जहां दिक्कत आएगी, प्रॉब्लम्स आएगी, आप कमेंट बॉक्स में लिखिएगा, उसका सॉल्यूशन अगले वीडियो में मैं कर दिया करूंगा। तो आइए शुरू करते हैं। shaper tool का सही यूज क्या होता है। देखिए, पहले टूल शॉर्टकट है शिफ्ट प्लस एन। शॉर्टकट अगर आप याद रखेंगे तो काम करने में आसानी होगी, जल्दी कर पाएंगे। तो shaper tool को हम लोग यूज करने वाले हैं, इसको सेलेक्ट करते हैं। shaper tool का जैसा नाम है वैसे उसका काम भी है। आप इस टूल की मदद से जल्दी में कोई भी शेप बना सकते हैं। जैसे मुझे एक सर्कल बनाना है तो सिंपली हमने क्लिक एंड ड्रैग किया कुछ यूं और वो एक सर्कल बन जाएगा। इसी तरीके से अगर आपको ट्रायंगल बनाना है तो आप ट्रायंगल बना सकते हैं, रेक्टेंगल बनाना है, स्क्वायर बनाना है, आप कुछ भी इस तरीके से बना सकते हैं। ओवल बनाना है, आप एक ओवल शेप बना सकते हैं कुछ यूं। हार्ट शेप बनाना है तो वो भी आप बना सकते हैं कुछ यूं। तो आप इस तरीके से सारे शेप्स बना सकते हैं। लेकिन आपका क्वेश्चन ये हो सकता है यहाँ पर कि जब हम लोग शेप टूल का यूज करते हैं तब भी ये सब सारे शेप्स बन जाते हैं, तो shaper tool की क्यों जरूरत पड़ी? तो इन सभी को एक बार जरा मैं डिलीट कर दूं और फ्रेश एक शेप बनाता हूं shaper tool से। देखें, एक स्क्वायर बनाया हमने, और अब अगर मैं कोई भी एक शेप इसके ऊपर बनाता हूं तो अब इसका फायदा हम लोग ले सकते हैं कि इसको अगर मुझे कट करना है तो मैं कट कर सकता हूं, इसको ऐड करना है तो मैं ऐड कर सकता हूं, और ये shaper tool पर रहते हुए कर सकते हैं हम लोग, किसी और टूल पर जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। जैसे अगर आपको ऐड करना है तो आप अंदर आ जाएं और इस तरीके से आप सिर्फ एक जिग जैग लाइन बना दें। ये देखिए दोनों लाइन ऐड हो जाएगी अंदर। दो शेप को बड़ी इजीली आपने ऐड कर दिया। और अगर आपको बाहर कट लगाना था, मैंने कंट्रोल जेड से अंडू किया है और अब मैं बाहर वालों को कट करना चाहता हूं, तो इसके लिए आपको यहां बीच से क्लिक करना है और इस तरीके से एक जिगजैग लाइन बनानी है और बाहर तक निकल जाना है ऐसे। जब आप बाहर तक चले जाएंगे तो ये कट लगा देगा अंदर। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि जो आपने कट लगाया है इनसाइड में या आउटसाइड में, दोनों कंडीशन में अब आप shaper tool पर रहते हुए इसको एडिट कर सकते हैं। और एडिट करने के लिए अब आपको shaper tool से सिर्फ एक बार इसके ऊपर क्लिक करना है। जब आप क्लिक करेंगे एक बार तो यहाँ एक छोटा सा बॉक्स बन जाएगा एरो का, और जब आप इस बॉक्स पर क्लिक कर देंगे तो आप कंस्ट्रक्शन मोड पर आ जाएंगे और दोबारा आप कंस्ट्रक्ट कर सकते हैं। देखिए मैंने क्लिक किया, अब ये एक बाउंडिंग बॉक्स बाहर की तरफ बनी है और ये दोनों शेप्स हमारे पास हैं, स्क्वायर वाला भी शेप है और सर्कल वाला भी शेप है।
और ये सर्कल वाला भी शेप है। अब मुझे किसी भी एक शेप को दोबारा एडिट करना है तो उस शेप के ऊपर मैं एक बार क्लिक करूंगा, या तो आप शेप के ऊपर क्लिक करें या स्ट्रोक के ऊपर क्लिक करें, वो एक्टिव हो जाएगा। जैसे मैं इस सर्कल के स्ट्रोक के ऊपर मैं क्लिक कर रहा हूं, देखिए ये एक्टिव हो गया। अब एक्टिव होने के बाद अगर मुझे इस सर्कल को और बाहर निकालना है तो मैं इसको पकड़कर बाहर निकाल सकता हूं कहीं से भी, इसको छोटा कर सकता हूं कहीं से भी, इसको एडजस्ट कर सकता हूं, इसको मूव करा सकता हूं। अगर मुझे इसकी जरूरत नहीं है तो इस सेंटर वाले पॉइंट को पकड़कर मैं टोटल बाहर कर सकता हूं। यहां पर अंडू करना है तो आप अंडू कर लीजिए और इस बीच वाले पॉइंट को पकड़कर आप मूव करा सकते हैं कि मुझे यहाँ कट नहीं लगाना था, मुझे इस कॉर्नर में कट लगाना था या ऊपर कट लगाना था, मैं ऊपर में यहाँ ले जाकर फिक्स कर सकता हूँ। तो ये shaper tool की मदद से आप कहीं पर भी कुछ कट लगा सकते हैं और दोबारा एडिट करना है तो आप एडिट कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पर आप लोगों ने एक नोटिस किया होगा, जो इसका कलर है वो ग्रे कलर आ रहा है या स्ट्रोक में ब्लैक कलर आ रहा है, तो इसका कलर भी बहुत आसानी से आप चेंज कर सकते हैं। अब देखें, सबसे पहले हमें बाहर निकलना है तो आप बाहर कहीं पर भी क्लिक कर दें, आप बाहर निकल जाएंगे। और उसके बाद अगर आपको इसका कलर चेंज करना है तो नॉर्मली आप सिलेक्शन टूल पर आकर इसको सेलेक्ट करें और अब आप यहां से कोई भी कलर इसमें फिल कर सकते हैं। तो अब आपको आइडिया मिल गया होगा कि shaper tool से आप शेप बना भी सकते हैं, कट भी कर सकते हैं, इवन कि आप ऐड कर सकते हैं। तो उसके चलते दोबारा आपको किसी टूल पर जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, ये बेनिफिट मिल जाएगा shaper tool से। अब बात करते हैं हम लोग Pencil Tool की। तो Pencil Tool का काम है नॉर्मली लाइंस ड्रॉ करना है कुछ इस तरीके से, लेकिन सिर्फ लाइन ड्रॉ करने के लिए Pencil Tool नहीं दिया गया है। इवन कि अगर आपके पास पहले से कोई शेप बना हुआ है या कोई टेक्स्ट लिखा हुआ है और उसमें भी एड ऑन करना चाहते हैं तो आप Pencil Tool की मदद से कर सकते हैं। कैसे करेंगे उसको बाद में देखेंगे, लेकिन सबसे पहले आप ये देखिए कि अगर आपने Pencil Tool से कोई भी एक लाइन ड्रॉ किया कुछ यूं, तो इस लाइन की मदद से अब अगर आप चाहें तो एक वेव लाइन क्रिएट कर सकते हैं, यानी कि इसको आप यहीं रहने दें, ऑल्ट प्रेस करके आप इसकी कॉपी कर लें और अब अगर आप कंट्रोल डी प्रेस करते हैं तो ये देखिए मल्टीपल कॉपी कुछ यूं बनती चली जाएगी, परफेक्ट लाइन बनेगी। और इन सभी को एक साथ सेलेक्ट करके आप चाहें तो ग्रुप कर सकते हैं। इवन कि अगर आप इसको किसी शेप में मास्क करना चाहते हैं तो आप मास्क कर सकते हैं। जैसे अगर मैं एक सर्कल ले लूं और इस सर्कल पे मुझे मास्क करना है तो इसको सेलेक्ट करूंगा और अब दोबारा सभी को सेलेक्ट करूंगा, राइट क्लिक करके मैं क्लिपिंग मास्क कर सकता हूं। ये देखिए, और ये बेनिफिट किससे मिला? Pencil Tool से। और Pencil Tool में एक काम आप और कर सकते हैं कि जैसे अभी हमने एक लाइन जो ड्रॉ किया था, जैसे ये एक लाइन मैंने ये ड्रॉ किया, और दूसरी लाइन जो मैं ड्रॉ करता हूँ कुछ ओवरलैप करा करके मैंने ये ड्रॉ किया। अब दूसरी लाइन का कलर अगर हम लोग चेंज कर दें कुछ दूसरा, फॉर एग्जांपल हमने ये कलर कर दिया और पहले वाली लाइन का कलर मैं कर देता हूँ कुछ ऑरेंज। अब देखें दो कलर हमारे पास है और इन दोनों को सिलेक्ट करके अगर मैं एक टूल यूज कर लूं ब्लेंड टूल, तो इसका बेनिफिट मिल जाएगा। लेकिन अभी हम लोग ब्लेंड टूल नहीं पढ़े हैं तो आगे पढ़ेंगे। आपको ऑब्जेक्ट में जाना है, ब्लेंड के ऑप्शन में यहाँ पर मेक कर देना है और अब दोबारा जाना है ब्लेंड में और यहाँ पर ब्लेंड का ऑप्शन होगा। यहाँ से जाकर के आप स्पेसिफाइड स्टेप्स में जाएंगे और इसको कम कर देंगे। जैसे मैंने इसको कर दिया 20 और अब आप ओके कर दीजिए। देखिए परफेक्ट वेव लाइन बनी है। तो बहुत ही ज्यादा बेनिफिट ले सकते हैं आप Pencil Tool से। नेक्स्ट, अगर आपने कोई टेक्स्ट लिखा, मान लिया जाए कि मैंने यहाँ पर लिखा जी और इसकी साइज को मैं थोड़ी बड़ी करता हूँ कुछ यूं। इसको मैं आउटलाइन मोड में कन्वर्ट करना चाहता हूं तो राइट क्लिक करके आप इसको आउटलाइन मोड में यहाँ से कन्वर्ट कर लीजिएगा। और इसके फिल कलर को ऑफ करना है, स्ट्रोक कलर ऑन करना है, तो उसके लिए अब आप यहाँ से फिल कलर ऑफ कर दें और स्ट्रोक का कलर आप ऑन कर लें सिंपली। अब देखिए स्ट्रोक का कलर ऑन कर लेने के बाद अगर मैं डायरेक्ट सिलेक्शन टूल पर आता हूं तो ये सारे एंकर पॉइंट्स एक्टिव हो गए। और यहाँ से अगर मैं कुछ भी ऐड ऑन करना चाहता हूँ, सपोज ये जो लाइन है इसको मैं ऐड ऑन करना चाहता हूँ, तो Pencil Tool की मदद से इसको ऐड ऑन कर सकते हैं। आप Pencil Tool पर आएंगे और सिंपली यहाँ से इस पाथ पर क्लिक करते हुए आगे बढ़ेंगे और कुछ यूं कर देंगे तो ये देखें इसके साथ ऐड हो जाएगा। और Pencil Tool की मदद से आप चाहें तो इसको स्मूथ भी कर सकते हैं, लेकिन उसमें Pencil Tool के अंदर एक सेटिंग करना होगा। आप Pencil Tool पर डबल क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए एक ऑप्शन है आपके पास alt key toggle to smooth tool, यानी ऑल्ट की अगर मैं प्रेस करता हूं इसको चेक करने के बाद तो Pencil Tool हमारा बदल जाएगा smooth tool में। हालांकि आप Pencil Tool के नीचे देखें तो यहाँ पर smooth tool है, आप इसका भी यूज कर सकते हैं, लेकिन Pencil Tool पर रहते हुए अगर आप इसको स्मूथ करना चाहते हैं तो आप सिर्फ ऑल्ट प्रेस करें और इसको smooth tool से स्मूथ कर दें। ये देखिए बहुत ही अच्छे ढंग से ये स्मूथ हो जाएगा, परफेक्ट तरीके से स्मूथ हो गया है। तो जहां पर भी आपको लगता है कि वो स्मूथ नहीं है आप स्मूथ कर सकते हैं। जैसे मुझे यहाँ स्मूथ करना है तो ऑल्ट प्रेस करें और इसको स्मूथ कर दें, ये देखें स्मूथ हो गया। जहां जहां पर आपको लगता है कि मुझे स्मूथ करना है आप इसको स्मूथ कर सकते हैं। हालांकि इसके लिए तो आप नॉर्मली विजिट पॉइंट का भी फायदा ले सकते हैं कि आप विजिट पॉइंट से भी कर सकते हैं। अब विजिट पॉइंट क्या होता है आप लोग जानते होंगे। जैसे आपने एक स्क्वायर बनाया तो ये जो कॉर्नर का पॉइंट होता है इसको बोलते हैं विजिट पॉइंट। लेकिन ये बेनिफिशियल तब होता है जब सिंगल एंकर पॉइंट हो तब, मल्टीपल एंकर पॉइंट एक ही जगह बना हुआ है तब आप परेशान हो जाएंगे। वैसे कंडीशन में आपको smooth tool पर जाना चाहिए। अब देखें smooth tool का फायदा एक और क्या होता है कि अगर आपने एक लाइन कुछ यूं ड्रॉ किया तो देखिए कहीं कहीं पर तो स्मूथ बना है लेकिन कहीं कहीं शार्प हो गया है ये, ये लाइन।
तो ऐसे कंडीशन में आप smooth tool का फायदा ले सकते हैं कि आप smooth tool पर जाएं और नॉर्मली इसको पेंट कर दे दो तीन बार, ये अपने आप स्मूथ हो जाएगा। smooth tool का फायदा मिल गया। अब आपके पास है Path Eraser Tool. तो Path Eraser Tool भी आप इसी टूल से देख सकते हैं। जैसे ये एक पाथ हमने डिजाइन किया हुआ है, अब अगर मुझे यहाँ से कट लगाना है, इरेज करना है, तो आप यहीं पर पाथ इरेजर पर आ जाएं और इसको सिंपली आप इसके ऊपर ओवरलैप कर दें, ये इरेज हो जाएगा लाइक this. और जहां जहां पर से भी चाहते हैं आप इसको कट लगा सकते हैं। और दोबारा एक टूल आपके पास है ज्वाइन टूल। ज्वाइन टूल की मदद से आप इन सभी को सिलेक्ट करें और दोबारा ज्वाइन कर ले, देखें ये ज्वाइंट हो जाएगा। इस तरीके से आप सभी को सिलेक्ट करते जाएं और इसको ज्वाइन कर दें। अब ज्वाइन टूल का एक बेनिफिट आप और ले सकते हैं कि कई लाइंस अगर आपके सामने हैं, जैसे एक लाइन हमने ये ड्रॉ किया, एक लाइन ये ड्रॉ किया हुआ है और एक लाइन हमने यहाँ से ये ड्रॉ किया हुआ है, और इन सभी को आपस में अगर ज्वाइन कराना है तो आपको सेलेक्ट करके कहीं कुछ करने की जरूरत नहीं, आप ज्वाइन टूल पर आ जाएं, इसके ऊपर ओवरलैप करा दें, ये ज्वाइन कर जाएगा कुछ यूं, ये देखें। तो ये पांचों टूल्स शेपर, पेंसिल, स्मूथ और पाथ इरेजर के साथ साथ ज्वाइन टूल, इन सभी का बेनिफिट आपको मिल जाएगा। अच्छे से प्रैक्टिकल कर लीजिए। नेक्स्ट tutorial में आगे देखेंगे तो क्लास नंबर फोर में कुछ और टूल्स को कवर करूंगा। ऐसी वन बाय वन क्लास आती जाएगी और सारे टूल्स कवर हो जाएंगे। और उसके बाद हम लोग illustrator में एडवांस जो डिजाइनिंग होती है, लोगो डिजाइनिंग होती है, इन सभी को हम लोग देखते चलेंगे। और अगर आप दिल्ली एनसीआर में कहीं भी रहते हो तो आप मेरे इंस्टीट्यूट में आकर कंप्लीट graphic designing का कोर्स कर सकते हैं, एनिमेशन कर सकते हैं, Website डिजाइनिंग का कोर्स कर सकते हैं, डिजिटल मार्केटिंग सीख सकते हैं। और अगर दिल्ली एनसीआर में नहीं रहते हैं तो online शॉर्ट टर्म कोर्स होता है हमारा, उसको ज्वाइन कर सकते हैं, जो जूम मीटिंग के थ्रू से लाइव क्लास मिलती है। कॉन्टैक्ट नंबर हमने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, आप जब चाहें कॉल कर सकते हैं और कॉल करके ज्वाइन कर सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। Thank you so much friends.